इंफॉर्मेशन बुलेटिन को पब्लिश किया है। आप लोगों के जो मन में जो क्वेश्चन थे, क्वेश्चन आंसर, मैं आप लोगों का क्वेश्चन देखा था, उस क्वेश्चन को आंसर यहाँ पर एनटीए ने अभी अभी पब्लिश करके दिया है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा शुरू से लेकर अंत तक, आपको सब कुछ डिटेल में समझ में आएगा। मैं आज आप लोग का कमेंट पढ़ रहा था, कमेंट आप लोग का बहुत सारा था, उसी कमेंट को लेकर मैंने एनटीए के पर ट्वीट किया और एनटीए ने उसका जवाब दिया और आप लोग का आंसर मिल गया। सो चलिए हम आपको ले चलते हैं, आपको कैसे क्या करना है मैं सब कुछ वन टू वन करके डिस्कस कर रहा हूं। तो दो महत्वपूर्ण अपडेट हैं, यह सभी स्टूडेंट के लिए है, तो शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। चलिए, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं और रिजर्वेशन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं NEET Exam में, तो आपको सिंपली क्या करना है, अगर आपका जून 2021 के अगर पहले तक का है सर्टिफिकेट तो वह मान्य नहीं रहेगा। जून 2021 के बाद है अगर सर्टिफिकेट तो वो आपका मान्य रहेगा एनटीए में। तो एनटीए ने यह इंफॉर्मेशन पब्लिश किया है। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे क्या करना है। तो जैसा आप देख भी सकते हैं, अगर आप ईडब्ल्यूएस से हैं और आपका जून के पहले का है तो आपके पास अगर तत्काल में उपलब्ध नहीं होता है सर्टिफिकेट तो सिंपली आपको इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां पर जाकर आप डाउनलोड कीजिए और इसे फुल फिल अच्छी तरीके से भरिए, उसे अपलोड कर दीजिए। अब कैसे भरना है, अगर आपको इसमें भी दिक्कत है तो मैं आपको थोड़ा सा इसमें हिंट दे देता हूँ। यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिख देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल ईजी है, आप भर सकते हैं। जो भी आपका नेम है उसको फिलअप कीजिएगा, अपना फादर्स नेम फिलअप कीजिएगा, एड्रेस फिलअप कर दीजिएगा और इसको आपको अपलोड कर लेना है। इसका एक कलर फोटो आप निकलवा लीजिएगा, कलर फोटो को ही अपलोड कीजिएगा तो बेटर रहेगा। आ, अगर कलर फोटो आपका नहीं निकलता है तो आप ऐसे इसको ऐसे अपलोड न कीजिएगा, कलर फोटो ही आपका डिमांड किया गया है एनटीए के द्वारा। लेकिन कुछ यूट्यूबर ने आपको गलत जानकारी दी तो मैं आपको सही कर दे रहा हूँ, आप इसका कलर फोटो नहीं निकलवाइएगा, वो आपका कलर फोटो रहेगा तो अच्छा रहेगा, ठीक है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं, आपका यह हो गया ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो छात्रों का प्रॉब्लम था, सुबह से ही मैं कमेंट देख रहा था और उसको मैंने ट्वीट किया एनटीए नीट पर, फिर उसने यह अपने यह जो है इसको रिलीज किया है यह इन्फॉर्मेशन को। अब चलिए मैं ओबीसी एनसीएल के बारे में बातें कर लेता हूं। तो ओबीसी एनसीएल के लिए भी आप देख सकते हैं जनरल ईडब्ल्यूएस का यही सर्टिफिकेट रहेगा, इसे आप लोग डाउनलोड कर लीजिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके। अब बात करेंगे हम यहाँ पर ओबीसी एनसीएल के बारे में। तो ओबीसी एनसीएल देख सकते हैं, उनका यही फॉर्मेट रहेगा। आप अपना सिंपली नेम, फादर्स नेम और एड्रेस लिखकर और यहाँ पर सिग्नेचर कर दीजिएगा और अपने फादर्स का भी सिग्नेचर करा लीजिएगा और डेट मेंशन करके इसे भी अपलोड कर दीजिएगा। एससी एसटी की बात करें तो 2021 का भी है तो उनका चल जाएगा, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में पब्लिश किया गया है उसी के बेस पर मैं बातें बोल रहा हूँ।
तो अगर आपको कोई भी और क्वेश्चन है कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपका समाधान करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। So I hope that video अच्छी लगी तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस रखना, आपको ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले प्रोवाइड की जाएगी। Thank you.